करोना महमारी से आज दुनिया भर में दहशत है। आज दुनिया भर के वैक्यानिक इसकी वैक्सीन बनाने में चुटे है। पर मेरी मौत की बचा एक ऐसी बिमारी बनने वाली थी। जिसका इलाज इंसानी दिमाग कभी नहीं धोण पाया। अब हम तुमसे डरने मी वाले समझे। अच्छा तो हमारी बिल्ली हम पर ही पंजा मारेगी। हमने कभी सोचा भी नहीं था। हमें तुमसे ऐसे बात करनी पड़ेगी। हलो? हलो? नमस्कार आदाब, क्राइम पेट्रोल सतर्क के आज के इस एपिसोड में मैं अनूफ सोनी आप सब कर स्वागत करता हूँ। पूरी दुनिया पूरी मानव जाती इस करोना के संकट से जूज रही है। लेकिन हमारा देश करोना के अलावा कई और वायरिसे से भी जूज रहा है। जिसे के अंद विश्वास, पाकंड, जाती बाद, अन्याए, गरीवी और महिलाओं पर अत्याचार। ये सब ऐसे वायरिस हैं जो धीरे धीरे हमारे समाज को बिमार करते जा रहे हैं। महिलाओं पर अत्याचार करने वायरिस जो की सबसे खतरनाक वायरिस है। इसने महिलाओं के अस्नित्व को ही कटगरे में लाकर खड़ा कर दिया है। और इसी वाइरिस के कारण महिलाओं को आए दिन महिला होने की सजा भुगत नी पड़ती है। आज का ये केस इसी वाइरिस से जुड़ी एक कहानी है। कुसुम, तुम ये चौकल छोड़ो छोड़ो भिटा हम कर लेंगे साब, जा तो। मा, लोकडाउन कुलने तब ओफिस तो जाना मी। खुर्सी पर पैठे पैठे देखो कितने मोटे हो गये हम। इसी बहाने घर का थोड़ा चूला चोका, अगर की साफ सफाई करेंगे न, तो थोड़ा अनुभाव भी ले लेंगे। क्या पता, इसी बहाने थोड़ा सा वजन कम हो जाए हमारा। कुसुम, तुमारा तो पता नहीं। टेकिन यह लॉगड़ाउन खतम होते तक ना हम घिसी बिटे किया बन जाएंगे। प्रूना वाइरस के चक्कर में तीन तीन बार कफड़े बढ़ता है। अरे वीदी, अब तेंच्छन क्यो लेती हो। कोई बात नी, आपका भी थोड़ा बात लेंगे। कभी-कभी हम भी कपड़ाद हो जिया करेंगे। ठीक है। अरे अपने बढ़के भीजा कानू भी बात लीजिए। लोगड़ाउन से पहले तो काम लगानी। और बाने वाले समय में रोजगार केतना मारा मारी होने वाला है। तो, क्या कि जिग महाराज। काच्यमत का दिखाएंगे। अरे पापाम अपना कुंडली देख रहे हैं। और इंडिया का भी। मितमबर 2020 में इंडिया बूम है। देश चंकेगा और हम भी चंकेगे। देख लीजेगा आप। पापा, हम अभी आते हैं। हाँ? तुम हमको डर के फोन के हो या हमको डराने को फोन के हो? डार्लिंग, कैसी बाते कर रही हो? यह मीठी-मीठी बाते ना, तो करो ही मत हम से। हम तुमको अपना प्यार जाहिर करने के लिए फोन के और तुम वाइदेंस पर उत्तर आई हो। तुम पर तो अब भरोसा ही नहीं रहा। अरे, क्यूं बात का वतंगड बना रही हो। नहीं था टाइम, इतलिए महीं कि एक कॉल। अच्छा, हमाजी बात तुनो। हाँ मुस्कान, हमने तुम्हें अभी इमेय भेज देंगे। ठीक है? ओके बाई! किसे बत कर रही थी? कुछ नहीं भाईया, वह हमारी कलीक का फोन था। ऑफिस के कुछ काम से फोन किया था। अच्छा, तो वर्क फ्रोम होम। हाँ भाईया, यह अनुभोवी बड़े कमाल का होता है। अगर आपका जौब होता तो आपको भी पता चलता। कुसूम। हाँ? अर तुम्हारा वर्क फ्रोम होम चल रहा है न। तो कहां जाने की तैयारी में हो? मम्मी, वर्क फ्रोम होम तुमारा तभ होगा न, जब हमारा लैपटॉप चार्ज होगा। और हमारा चार्जर खराब हो चुका है। यही पास में मारूफ गंच में हमारी एक सहेवी रहती है। हम तुरंत उसे चार्जर लेकर आ जाएंगे। अच्छा तो ध्यान से जाना। अज जल्दी काम खुतम करके सीधे घर आना। जी ममी, तुरंत आ जाएंगे। हाँ पास मेडम, कोई समस्या है तो हमको बताईये न। हलो, हाँ, शीतल लीदी, वो हमारी स्कूटी खराब हो गई है, स्कूटी खराब हो गई, अच्छा, अभी कहा हो तूँ, वो यहाँ, अनीसाबाद की हापे, पर कोसम तुम तो मारूफगन जाने वाली थी न, तुमारी स्कूटी अनीसाबाद में कैसे खराब हो गई, वो हमको हमको फुलवारी शरीफ में दो मिनिट का कान था सोचा अब वो भी लिप्टा ले और वैसे भी अभी लॉकडाउन के चलते कई भार जाना तो होता ही नहीं है तो बबलु भाईया है ना वो तुमारे पीछे ही निकले थे एक बारे उनको फोन करो क्या पता वो तुमारे आसपास ही हो बबलु भाईया हमारे पीछे निकले थे हाँ अच्छा तुम रुको हम बबलु भाईया को फोन करके बोलते हैं वो तुमें अनिसा बात से पिक कर लेंगे हाँ ठीक है चलेगा हाँ इतना देर हो गया अंधेरा होने चाह रहा है ना कुसूम का फोन लग रहा है ना बबलु का फोन लग रहा है हाँ हमको चिंता हो रहा है गली मुहला पूरा सून हो गया है अरे मम्मी गब रहा है मत उन दुनों को फोन का बैटरी खतम हो गया होगा अरे तो दुन्नों का बैटरी है के साथ है खतम हो जाएगा हमको कुछ ठीक नहीं लग रहा है हमरा मन गढ़ा रहा हमरा दुन्न बच्चा ठीक है कि नहीं अब इस लोग डाउन में साधन भी नहीं है कैसे खुजने जाए उनको अब शंकर का बेटा मन तो उसके वास बाइक है ना हाँ तुम अपनी ममे का ख्याल रखो ठीक है और अगर वह वापीस आजा है तो हमको फोन करना जी पापा जी पापा कुरोना वाइरस की पहले लॉकडाउन की रात में जब पूरे देश में कर्फ्यू था तब एक परिवार के दो भाई बहन कुसुम और बबलू लापता थे उनके पिता रामनात उनको ढूनने की नाकाम कुशिश कर रहे थे और उनकी मा दुर्गा और बहन शीतल सकते में थे और सुबह होते होते पुलिस भी बबलू और कुसुम की तलाश में जुट गई जब आप लोग को मालूम है कि सहर में लॉकडाउन लगा हुआ है बाहर नहीं निकलना है तो कुसुम को रुखना चेह था ना सर वो कुसुम के लैपटाप का चार्जर खराब हो गया था वो मारूफ गंज अपनी सहीली से चार्जर लेने के लिए ही गई थी किस है एलिज़ यह तो हम नहीं जानते अच्छा कुसम तो मारूफ गंज गई थी तो यहां अनिसाबाद कैसे आई यही बात हम भी कुसम से फोन पर पूछे थे पर कुसम तो मारूफ गंज आने वाली थी ना तुम्हारी स्कूर्टी अनिसाबाद में कैसे खराब हो गई? वो हमको फुलवारी शरीफ में दो मिनिट का कान था, सोचा आ वो भी लिपटा ले अच्छा तुम रुको, हम बबलु भाईया को फोन करके बोलते हैं, वो तुम्हें अनिसाबाद से पिक कर लेंगे हाँ ठीक है, चलेगा अलो, अरे का आपट है शितल, काए फोन कर रही हो? भाया वो कुसुम का स्कूर्टी है ना, अनिसाबाद में खराब हो गया है, आप उसको पिक कर लेंगे तो यहाँ बबलु अनिसाबाद में कुसुम से मिला था? सर, हमको नहीं मालू, हमने जब दुबारा फोन किया तो दोनों का फोन स्विच आफ आ रहा था कुसुम भुलवारी सरीफ किस से मिलने गई थी? यह तो नहीं बताई थी हमको कहीं ऐसा तो नहीं कि कुसुम आप लोगों से चच चुपा रही हो हो सकता है कुसुम का किसी लड़के साथ अफैर चल रहा हो यह क्या बोल रहा है साब? हमारी कुसुम ऐसी नहीं है सर, वहाँ पर एक फीमेल का सैंडल मेला है उस पर खून के धब्बे भी है हाँ? आई सर, यह देखिए सर कुसुम के साथ शरूर कुछ कलत है माना के सबूत मिला है लेकिन कुसुम का स्कूटी यहाँ पर खराब हुआ था तो क्या कुसुम स्कूटी समेथ गाइब होगी? और उसका भाई बबलू? वह बाई कि समेथ गाइब है ऐसे कई सवाल थे जिनके जवाब कुसुम और बबलू के घरवालों से भी नहीं मिले थे जैसे के कुसुम घर से निकली थी मारूफ गंज आने का कहकर यही पास मैं मारूफ गंज में हमारी एक सहेली रहती है हम तुरंट उससे चाजर लेकर आ जाएंगी तो क्या मारूफ गंज में कुसुम की कोई सहेली थी या फिर घर से बाहर निकलने के लिए उसने अपने परिवार वालों से जूट बोला था हमको फुलवारी शरीफ में दो मिनिट का कान था तो फुलवारी शरीफ में ऐसा कौन था जिससे कुसुम मिलने वाली थी और अनीसाबाद के कई इलाकों में च्छान भी शुरू की गई कुसुम और बबलू के दोस्तों, पडोसियों और रिष्टेदारों से भी सवाल जवाब किये जा रहे थे मैं कमी सूँ कमी सर यह हमारे थाने के ऑफिसर और कॉंस्टेबल का फिटनेस रिपोर्ट आल गुट? यह सर ग्रेट अच्छा तुम यो भाई वैं के मिसिंग के इसको इन्वेस्टिगेट कर जो इसकी के अपडेट है सर हमारे टिप में इन्वेस्टिगेशन कर रही है हमारे असाब से भाई में कुछ गड़ बड़ है सर तो में एडेशनल टीम के ज़रूरत हो ने? नहीं सर फिर भी अगर ज़रूरत हो बता देना सर मामली केस है वैसे भी लॉगड़ाउन में आपको ज़र बड़ी टीम कर दो होते है सर यू करिया सर बड़ जाने के टाइम हो लागए सर माना की बढ़लु भाहिया काफे गुस्यल है लेकिन वो हमको और कुसम को लेके काफे प्रोटेक्टिव भी है यानि बहने कहां जा रही है किसे मिल रही है इससे पर नजर रखते थे तो ही गए ना हाँ सर सर एक बात और बताना था उस दिन हमने भाहिया को किसी से फोन पर बात करते सुना था पबलु से मिलने का वज़ा मत पूछा कर समझा चला आके मिल, किसी को पीटने का प्लान बना है इस लागडाउन में दारू का इंतिजाम भी करेंगे तुम्हारे लिए आज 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 आपको तो यह नहीं पता है कि कुसम मारूफ गंज किससे मिलने गई थी या फुलवारी शरीव किससे मिलने जा रही थी और अब आप बता रही है कि बबलू किसी को पीटेने के लिए गया था तब इसका क्या समझे हम? कि कुसम ने बबलू को गाइब कर दिया, कि बबलू ने कुसम को गाइब कर दिया बात कीजिए सर हमारा बेटा बेटी दू तीन से गाइब है आप कुछ बोले जा रहे हैं यह नहीं कि हमारा बच्चा लोकाप खोजे डूटे कि काई कुणाल में शीतल के बयान के बाद पुलिस बबलू को जानने वाले हर दोस्त हर जानकार से मिल रही और फिर भाई बहन के कॉल रिकॉर्ड में नए समीकरन सामने आए बबलू के दोस्तों से यह नहीं पता चल रहा है कि वो उस शाम किसको पीटने वाला था लेकिन सर्ड बबलू और कुसुम तोनों के फोण उस शाम आनिसाबाद में एक साथ ही bंद हुए थे यानि दोनों भाई बहन उस शाम मिले होंगे लेकिन सर्थ दोनों भाई बहन के एक साथ गायब होने की कहानी कुछ समर्ज में नहीं आ रहे है और सर्थ कुसुम के कॉल रिकॉर्ड में एक सस्पीशियस नंबर भी मिला है जो उस शाम फुलवारी शरीफ में ही एक्टिव था और उसकी बहन ने बताया कि वो उस शाम फुलवारी शरीफ में किसी से मिलने वाली भी थी किसका नंबर है सर नमानवस्ती सर ये नंबर मनेर के एडरस पर रिजिस्टर है और उसी शाम से बंद है जब से कुस्म और बबलू दोनों गायब हूं ये आप क्या कह रहे हैं सर हम सच कह रहे हैं हम किसी कुस्म बबलू को नहीं जानते जानते नहीं हो तो कुस्म को फोन काये करते थैं सर जब जानते नहीं तो हम क्यों फोन करेंगे सर ये देख तरे कॉ इसमें साफ दिख रहा है कि तो कुस्म से कई बार पॉल तरह पैर चल रहा था कोहें बुला हैं उसे फुरवारी शरीफ में सर हमकभी पुलवारी शरी गई ही नहीं और सर जिन कॉल रिकॉर्ड कि आप भात कर रहें सर यह हमारा पुराना नंबर है खुब! खुमार आय हमें? अरेश व्यावड़ा अधिलाइस सब्सक्राइए आप लोगों ने बताया कि कुसुम का किसी की साथ अफैर नहीं था लेकिन कुसुम लगा था इस नमन नाम के लड़के के साथ फोन पर टच में थिए आप लोग जानते हैं इस लड़के को? नहीं सर, हम नहीं जानते हैं सर जी, वो नमन तो वहीं का वहीं पर है इस लड़के के टेक डिटेल निकालो जी सर, पर सर ये भी तो हो सकता है कि वो सच बोल रहा हो और कोई और हो जो उस फोन नंबर का गलत इस्सिमाल कुसम को फुसलाने के रादे से कर रहा हो लेकिन हमें बबलू का एंगल भी देखना होगा क्योंकि उसके जैसे भाई को ये बिल्कुल गवारा नहीं होगा कि कोई लड़का उसकी बहन से इतनी बात दरे तो हो सकता इसे गुसे में उसने कुसम को गायब किया और खुद गाया दे साथ सार अनीसाबाद में जंगल के पास एक लड़की के लाश मिली है वो सकता है कि लड़की के साथ रेप स्कूटे में ली नहीं सर और सर बबलू का भी कुछ पता नहीं चल रहा है और हो सकता है कि बबलू इसी को मार के बाग गया हूँ कुसम को भेरवालों को सनाट ले लाओ सार यह यह हमारी बटी पलाश का चहरा पहँचानना काफे मुश्किल है लेकिन हमें बॉड़ी पर यह कपड़े मिलें क्या यह कपड़े कुसम के तो अ प्रणाव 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 अ अ अ अ अ अ कोई समस्या है तो हमको बताईए न येस ब्रणाव अलोक अरे अभी हम न्यूज में पड़े हैं उसका फोटो भी देखें वही स्कूटी वाली लड़की का मडर हुआ है इका ट्रेजिक हो गया तुम रुखो हम अभी चिंटू को कॉन्फरेंस पर लेते हैं एक मिट रुखो का उसकूटी वाली लड़की का मडर हो गया अभी कौन मारा भे उसको भाई हम्रे तो रोंग्टे खड़े हो गई बात कुसम कर मानो कल की बात है जब हम उसे देखे थे सामने अब भूल जाओ भूल जाओ भाई अगर हम गलती से भी किसी को कह दियें के हम उस लड़की को देखे थे तो हमारा सनी मंगल सब खराब हो जाएगा का समझे हैं? सही बोले आलोक पर यह ऐसा नहीं हो जाए पुलीस हमी पर इलजाम डाल दे सर हम लोगों को तो लग रहा था कि कुसम का रेप हुआ होगा लेकिन सर पोस्ट मुड़र रिपोर्ट ने तो कहानी बदल करक दी क्रिमिनल बहुत सातिर हरिस वो दिखाना चाहरा है कि जैसे रेप हुआ लेकिन रिपोर्ट से साफ है कि यह मुडर केसा है और फिलाल गुनागार सिर्फ बबलू ने जरा रहा है वो जान बूझ करके ऐसा क्राइम सिनरच के भागा है कि लगे बहन करे भाई नहीं सर यह कहानी कुछ और ही है अरे कुछ और का छोड़े दिनेश जी आपके रिटार्मेंट को चार दिन ही बचा है चार दिन में पकड़ डाली क्रिमिनल को जानने से पहले डूटली जी वावाई जिस पोस्टमाटम रिपोर्ट के आधार पर पुलिस अपना अगला कदम उठाने वाली थी अब उसी पोस्टमाटम रिपोर्ट पर सवाल उठा दिये गए थी कुसुम के घर वालों ने पुलिस टेशन के सामने प्रदर्शन करना शुरू कर दिया था मीडिया इस मुद्दे को लगातार रिपोर्ट कर रहा था जिसके बाद थाने के सीनियर पुलिस आफिसर को इस केस का संग्यान लेना पड़ा जो उस वक्त लोगडाउन से समंदित जूटी में व्यस्त थे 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 राजेश्वर, मालूम है ना काजें कर लाओन है तो ये सब क्या है? सर वो महिलो को माई कर था है साब, साब हमें निया चाहिए हमारे बेटे को ठीक से ढूंडा नहीं जा रहा है और हमारी बेटी के साथ कुछ गलत हुआ है ये लोग के रहा है कि पो स्मार्टम में स्रुप मर्ड़ आ रहा है आपको यकीन दिलाता हूँ कानून के दारे में रहकर जो कर भी वनती है हम करेंगे ठीक है अब भी डटवाईए जाड़ी जाड़ी किये मैं सब से पहले वो ड़की कहना में कुसों उसका दबारा से पोस्टमंड गरवाना होगा अरिश बाड़ी को दबारा से पोस्टमंड सब्सक्राइब और वो लड़की कुसम उस दिन फुलवारी शरीफ में जिस लड़के से मिलने जा रही थी वह नमन अवस्थी था सर्व कुछ दूसरा ही लगता है क्योंकि नमन अवस्थी एखिलाफ हमें कुछ नहीं मिला है और नमन लगातार कह रहा है कि वह नंबर उसके त्योरी होता है उसे ज्यादा कुछ नहीं है और अगर बबलू पर इतना ही शक था तो उसे डूंडा क्यों अभी तक बबलू क्या तुम कुसम की स्कुटी तक नहीं पाई सर वो लॉकडाउन कोई जैसे पर सर दिनेज जी भी आज रिटायर हो रहे हैं सर अरे हाँ दिनेज जी सर दिनेजी आज तो आप रिटार होने वाले हैं सर एमर्जेंसी का वक्त है जब तक ये केस सॉल नहीं हो जादा तब तक हम ड्यूटी पर ही रहते हैं अरे नहीं दिनेजी आपने बहुत योगदान दिया है और बाकी टीम है ना हम संभाल लेंगे आप आराम कीजिए थ अरे दिदी आज बड़ी कमाल लग रही हो एसी चली जाओ निरची के सामने है धत खुछ भी बोलती हो तुम पागल अरे साधी करनी जा रही हो और वो भी घरवालों की मरजी सी काह सर मारी हो नहीं जब भी हम अपना शादी का बात सुनते है न तो पापा का उदास चहरा सा आरे दीदी काहे टेंक्शन ले रियो हम एक देड़ लग तक जोड रखें दे देंगे पापा को कुसम की सेकंड पोस्माडम रिपोर्ट आ गई है यह रिपोर्ट पहली रिपोर्ट से काफी अलाग है सर इस रिपोर्ट के मताबिक तुसम का बूटल ग्यांग रप हुआ था लड़की को पैर के नाखों से लेके सर तक गिद्धों की तरह नोचा गया लड़की के मुह में लकड़ी के टुकड़े मिले उसके मुह में किसी लकड़ी को थूस कर उसके वोकल कोड को डेमेज किया गया प्रवेट पार्स को डेमेज किया गया और वह हेवान यही नहीं दुके उसके सर पर किसी भारी पत्थर से वाग किया गया जिससे उसके मौत ह वाक्त तकरेबन साथ बज़े है और धाई बज़े के करील कई कुसम ने बढ़ जवेधिक को फोन करकर बताया था खोर कि اسकी कराब अधर हां शीतल ली दी वह अमारी स्कूरी खराब हो गई है अथा लड़की ने तकरेबन Praypan स्कांटे टॉर्चर साहा सर कुसुम के नाखुरे में रेपिस के स्किन के ट्रेसिज मिले और भी चौकाने वाले पॉइंचें सर इस रिपोर्ट में सर कुसुम वन बन प्रेगनेंट थी लेकिन उसके बॉइफरेंड का कोई नाम और निशान नहीं और हमें तो यह भी नहीं पता कि उसका भाई बबलू कहा खाया गए और सबसे हराने की बात यह है कि पहली पोस्टमॉटम रिपोर्ट में यह सब मैंशन क्यों नहीं था इस एरर के इंक्वारी करने होगे सब इंस्पेक्टर राजेश्वर को सस्पेंड कर दिया गया नहीं पोस्टमॉटम रिपोर्ट ने इस केस का रुख मोड कर रख दिया था सवाल ये भी था कि क्या बबलू इसमें इंवाल्ड था और वो अब तक गायब क्यों था पुलिस ने क्राइम सीन के एक किलोमेटर के रेडियस में फिर से छानबीन शुरू करवा दी और अब बारी थी कुस्म के माता-पिता के सच जानने की बोलिए क्या आप लोगों को पता था कि कुस्म प्रेगनन थी सर बोलिए हमको तो यह सोच के भी अजीब लग रहे कि कुस्म प्रेगनन थी हो सकता है बबलू के भी अजीब लगा उसे बहुत गुसा आया होगा जब उसे यह पता चला होगा कि उसकी बहन प्रेगनन है बबलू कहा है बस किजी सर बस किजी आपने अपनी बेटी कोई है, उसके भाई के लिए परिशान है, पर आपको छोबोने जा रहे हैं आमाइंड, सर पबलू मिल गया, लेकिन वो जिन्दा नहीं है, उसका भी मडर हो गया सर, लास के पास कुसम की स्कूटी और बबलू की वैक भी मिली गया, सब को जाडियों से पूरी तरा से छुपाया गया था कुसम की स्कुटी ये सीरी में खराब होई थी, अतलब बबलू को ढूंटा हुआ, यहां तक आया था और कोसम की लाश, यहां से एक किलमेटर दूर, पाम मिली, तो पहले बबलू को यहां मारा गया होगा और उसके बाद को किडनाइब किया गया होगा कुसम का सस्पेट बबलू को बनाना रहा हूँ स्कुटी, बाइक, बबलू, सब कुछ यहीं था राजेश्वर ने अगर स्ठीक से चानबिन करवाई होती ना, तो इक केस इतना ना उरुज था ऌतके हो यहा हु रहा हा है? सर्षितल ने अबनी स्टेट्मेंन में का था कि doesn't evenもの किसी जगडा हुआ था और वो अंहें दोस्तों में साथ किसी को पीटने का प्लान भी बना रहा चला के मिल खिसलो को कीडने का पलानने है सार नमन के call records में विमल चाहतरी नम के लड़के का नमबर मिलाए था सर नमन और विमल दोनों का नमबर उस दिन फुलवारी शरीफ में एक्ट धा जहां पुसम जाने वाली थी सर यह विमल लेकिन सर यह अस वक्ष़ जेल में है जेल में? जी सर, इसने लॉकड़ाउन प्रोटोकॉल का उलंगन किया था जब पुलिस वलों ने से पूछताज की तो ये उनसे बहस करने लगा पुलिस वलों ने से जेल में डाग दिये था तो थोड़ी बहसां भी करते हैं इसके साथ अप मास्क लगा साथ, हम किसी कुसम को नहीं जानते हैं वो मुझे पुलवारी शरीफ में अंकुष ने बुलाया था कौन अंकुष विमल जल्दी से पुलवारी शरीफ पोँचो पुलवारी शरीफ? अरे लेकिन बात क्या है? साथ, अंकुष बुला वहां एक लड़की को डराना धमकाना है तो बस हम वहां पहुच गए इसका फोन भी बंदा रहे है, होता नहीं कहां मर गई साथ, वहां वह लड़की आने वाली थी वह आने ही तो हम दोनों चले गए करी थे वह लड़की? करी वह लड़की थी याने वहां साथ? क्योंकि अमने देखा नहीं तो जिस लड़की का तुम लगों को रेप किया जिसका पातल किया, तुम लोगों को यह नहीं पता, जिए वह लड़की का उन्टा अब जूटने बोल रहा हमाँ साथ, हमको नहीं मालूम कि लड़की का फूल किस ने किया? साथ, हमने कुसम के जाथ कुछ नहीं किया हम तो प्यार करते थे कुसम से प्यार करते थे? पिर उसे फुलवारी शरीफ में धंकाने के लिए क्यों बुला है हम फेमल सब कुछ पहुक चुका है तो जादा स्मार्ट बने की कोशिश मत करना वो फुलवारी शरीफ नहीं पहुंची तो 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 अनिसा बात पहुंच गया वहां पहुंच कर तो ने इसके भाई बबलू को और कौन कौन शामिलतास मैं हमार यकिन कीज मने कुछ नहीं किया हम तो बस उसे समझा रहा चाहते थे कि वह भूल जाए है तेर आफिया था नहीं के साथ हम इसे प्रेवरेंट भी तुमने किया था है लेकिन हमरे सूचा नहीं था कि कुसु प्रेगनेंट हो जाएगी हमारे गरवालों ने हमारा रिष्टर रिया के साथ तैय कर दिया वैसे दिखने में कुसु जादा अच्छी थी लेकिन रियापने एक पाप की एक लौती बहुत पैसा उसके पास इसले कुसम को राज से सेटा दिया और और बभलू को भी नई साब ने कुछ नहीं किया हमार जाद्स कहा開ए तरे पास और नमय उर्फासित नम्रा मे था हमने तब ही इसका सिम रख लिया था जह यह नमन भी तुझे बचा रहा था यह भी यहां मिलश में हमने कूछ नहीं कह से रो यकिन कीजी सब दॉन उर यकिन कीनी अब रो क्यों रहे हो अमरा बच्चा बहुत बिमार है हम अपने गाउ असन सोल जा रहे हैं मालिक अरे बाप रहे इतनी दूर और वो भी पाइदल देखा इस महामारी ने ने सब का हालत खराब कर दिया अरे तुम डरो मत हम गरीबों को खाना पिना बाट रहे हैं तुम बथो वहारे बच्चे को अच्छी द्टडर को दिखा देते हैं बइटो. आई नहीं, आपकाहें तकलीक उचाएगा. हम चले जाएंगे. आरे इसमें तकलीक खाएगा? दीजे, दीजे बच्चे को हमेंदेजे. आरे दीजे आप दीजे. थोड़ा पुनिया हमें भी कमाने, दीजे ना? अहिं दीजे. आई आई चली बैठीए बैठीए! बैठो बैठो अप गाड़ी के इंदर बैठो इसलो है खोड़ुवम, तैसलोगिए.. छोड़ीव मैं शोड़ुम, ए Красष मोग चाहिँ! जाएदू जाएदू अहाँ जाएदू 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 ऐसे कहते M.O. Modus Operandi साला, सीखो भे हम से कुछ? अरे, जल्दी चलो अब यहाँ से और कुछ दिनों तक अंडरकराउंड हो जाओ जाओ यह M.O. वेमो कुछ बात में देखेंगे सर अंकुष को बहुत तोड़ा नमन और विमल दोनों को दुबारा से रिमान के लिए लेकिन सर कोई कुछ नहीं उगल रहे ये अंकुष, नमन और विमल इन तीनों को डियने को कुसम के नेल्स में जो स्कीन ट्रेसिस मिले थे उनसे मैच करो सर अलो अगर तुम दोनों इस जुगाड में हो कि कुछ माल मेटरिल मिल जाएगा तो ऐसा कुछ नहीं होने वाला अरे बिरोजगार है हम कुछ नहीं है आरे पास हाँ भईया लेकिन एक बार पॉकेट में हाथ तो डाली है क्या पता पुछ मेल जाए अरे का है रक्षा बंदन के दिन हमारी इज़ट निकाल रही हो देखो न यह देखो यह देखो हमारे पॉकेट में कुछ नी यह कहां से आ गया भईया यह पक्का कुसुम ने रखे होंगे हाँ भईया लेकिन आप से वापिस लेने के लिए नहीं यह आपवी के रक्षा बंदन का gift है अरे ने नि रक्षा बंदन के दिन बेन से gift ने ले सकता रख लीज़े ना भया अर वैसे भी कौन से डॉक्टर ने काए कि रक्षा बंदन पे भाई कोई बेन को gift देना है तरो का बोरा नोहींता हमारा बबलु वसी बेरुजगारी ने उसके जबर कड़बा कर दी है सर, कुसुम की लाश्मी हमें इसी तरह मिली थी सर, किलकुल वैसा ही नजारा है सर, हो सकता है कि इसे भी कुसुम के गातलों नहीं वा रहा हूं हो सकता है इसके हाथ पैंट उस रश्ची से बाले गया कुसुम के हाथ पैर पर भी इसी तरह के निशान थे कुसुम की बाड़ी के पास को रश्ची मिली थी नहीं सर, कोई रश्ची नहीं मिली आसपास चख करो, सब जगा चख करो सब आपको आपको ने जब दो आपको आपको ने जो भी आपको जो प्रॉज ने जी ना थोड़ा पुनिया भी कमाने दीजिए सर यह मुबाइल भी मिला यहां पर आंग रहो देखो किसका सर चेक किये अन नहीं हो रहा है शायद बैटरी डेड़ है चार्ज कर बाहो देखो किसका सर मौहीं वहां वहां वह ऑरत की लाष और यहां यह चोटा बच्छा वहां दोनों को आपस होसी और इन नहीं हो सकता है बच्छा उसी और एंच जपके सथ कछ कुछ गल्ट हुआ और चेना जव्हटी में उसका यह बच्छा यहां पर गागया और मोबाइल भी गिरा। एक गाम सरी मोबाइल एक नीलम नाम की अरुटका है, जो एक माइगरेंट लिबर है, मेरी उसके घरवालों से बात हुई है, वो अपने बच्चे के साथ पैदा लासंसोल के लिए निखली शी, मतलो बच्चा उसी अरुटका था, परने कुछ नक्त के लिए बला। सर, मेरी पोस्पाटम डॉक्टर से बात है, उस लड़कीं के साथ भी ग्यां ग्रेफ हुआ था, यानि उस मज़ूर ओरत नीलम को पहले मारा गया, फिर पत्थर से उसका सर को चलकर उसका चेहरा भी गड़ा गया, सर मैंने क्राइम वाले दिन की हाईवे एरिया की सीचीडी व खर्णो को दी बनाने काम बनाने का आप अब अगर हम 2+, 24 करें तो तो थीवरी यह बंती है, कि सिल्वर कार में उस मज़ूर उरत को किड्नैप किया गया होगा, और के नैपर्स या मुझ्रिम जो भी हैं, वो दानापुर में फॉर्णीचर वरक्षप से जूड़े हो सकते है और अब अगर हमें इस सिवलर कार और मुझनिमें को ढूणना है तो हमें दानापुर में ढूणना होगा लेकिन सर लॉक्डॉन की वज़ा से सारे फर्नीजर के कार खाने बंद है वहाँ पर पुस्ताश नहीं की जा सकती एक आइडिया है काम मश्किल जरूर है पर नामुंकिन नहीं है क्रोणा वाइरस थर्मस्क्रेणी अरे साब आप तो शासरी नगर में रहते हैं पर यहां दानापुर में भी हमारा अपना घर है वहम प्लान किये थे कि रिटार्मेंट के बाद यहां के रहेंगे इसलिए हां आगए लेकिन साब यह पीपी के अट हरीश है अरे हरेश कैसे हो अठी है तो साब ये कोरोना ड्यूटी में ये थर्मल स्क्रीनिंग का ड्यूटी भी पुलिस को ही दे दी है के सरकार तिनेज जी, अको कुसम मर्डर के सी आद है, हाँ सर, याद है, कोई है शेहर में जो लड़कियों का अपना शिकार बना रहे है, और हमें पूरा शेक है, को इसी इरिये का है, साब यहां दानापुर से, जी, और हमें यह भी खाबर लगी है, पिर जो भी है, वो सिल्वर रंकी पता चल चुका है, पता चल गया लेकिन कैसे, अरे वो इंस्पेक्टर मिला था पापा को, कह रहा था कि हाईवे वाले कार में किसी सिल्वर कलर की गाड़ी का इस्तमाल हुआ है, आज एक खबर सुनकर देल धहल गया है, एक मजदूर लड़की 500 किलोमेटर पैदल चलके और देखीगा पापा, इस बार भी कोई पकड़ा नहीं जाएगा, पुलीस के बस की बात ही नहीं है यह, इंस्पेक्टर साब मिले थे आज हमको, और हमको लगता है कि वो जानते हैं कौन लोग हैं इस कांड के पीछे, कोई सिल्वर रंग की गाड़ी को ढूंड रहे हैं, लेकिन हमने तो हमारी सिल्वर गाड़ी का नंबर प्लेट ही गलत लगवाए थे हम, फिर कैसे पता चल गया, देखो पुरानी बातों को छोड़ो, अब सोचो आगे क्या करना है यार, नहीं, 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 साब, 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 हम बानते हैं कि हमने उस मजदूर औरत का रेप की है, सुन्डाओ, आगे बोलो, और वो भी रेप करने का कोई प्लान नहीं था, बस उन तो गल्ती से हो गया सर, भाया आप, कहा जा रही थी, भाया वो फुलवारी शरीख में हमारी ये कलीग रगी है ना बस उसी के, बहुत बने लगई हो ना तुम हम से, अब एक नहीं किजिए, तेरी आवाज से वा नीचे करतेंगे हम, बहुत परलागे ना थेरे, या थाए, अब लड़की को, कचु प्रॉबलम है कब है, जोरो भाया थाए, तो लड़की को कंट्रोल करने के लिए बांदी और जायब हम पहले सोचे के उस लड़की को भी मारी देते है, ले लेकिन साइब हमको मजा करना था तो हम थोड़ा दूर चले गए साइब हम सोचे के वो खुदे ही तरफ तरफ के मर जाएगी लॉक्डाउन में उसे कौन देखता था कुसुम को पत्थर से नहीं मारे था सर उस मजदूर औरत को ज़रूर पत्थर मार के उसका चैड़ा बिगाड़ा था सर हम लोग में साइब हम यह सोचे थे कि आप लोगों को यही लगएगा कि कुसुम के इकातिल ने उसे मारा होगा लेकिन साइब हम कसम से कह रहे हैं हमने कुसुम के साथ कुछ भी नहीं किया है साइब हमने तो उसको जिंदा चोड़ दिये थे भाई पर जबकि कुसुम का मटर साथ बजे के आसपास हुआ है असर मैंने कन्फर्म किया है कि चिंटू के दोनों जोड, अलोक और सनी वो दोनों भी शाम को साथ बजे अपने घर पहुंच गए थे पर कुसुम को पिसमें माला पापा, मुम्मी, खाना चले रामना जी, चलते हैं मन्टू, वह मन्टू जिसके साथ आप उस दिन कुसम को ढोड़ने गए उस मन्टू ने हमें कुछ बताया अंकुष, एक प्रॉब्लम हो गई है हम प्रेगनेंट हो गए है हमारे प्रेटलो की जबीन निकल गई हमने किसी से कुछ नहीं बोला सिवाई बबलुके हमने फुकल ना भी नी की थी कुसम हमारा मुखाला कर देखी तो आप का करेंगे आप द्रितराश की तरह आप जाएंगे या गांदारी की तरह अपने आखों पर पट्टी बांद लेंगे नहीं हम यह बटाश नहीं करेंगे बबलु से मिलने का वज़ा मत पूछा कर समझा चला के मिल किसी को पीठने का प्लान बना है अमरे कहने पर बबलु ने पहले ही प्लान बना लिया था उस रोज कुसुम जब सहीली से चारजर का बाहना करके निकली तो हम समझ के यह उसी लड़के से मिलने जा रही है हमने पीछे से बबलु को उसके पीछे लगा लेकिन उसके पाप बबलु का कुछ अतापता नहीं चल रहा था हम मन्टू के साथ उसे खूलने गए बबलु तो नहीं दिखा लेकिन कुसुम हमने मन्टू से बिन्ती की और इतना ही बुला कि उसका रेप हुआ था समाज उसे नहीं अपनाता कैसे बाप हो बेटा अगर कैसा भी हो तो चलेगा और बेटी वो बेटी जिसे किसी ने धोके से गरबती बना दिया वो अशुद हो गए अशुद वो नहीं अशुद तुम जैसे लोगों की सोच है हर इंसान के दो चहरे होते हैं एक अच्छा एक बुरा उस इंसान को कौन से चहरे ने जकड रखा है यह हम नहीं जानते हैं और धोका खा जाते हैं इस केस में कुसम अंकुष को अच्छा समझ रही थी जो बुरा निकला कुसम का भाई बबलू और उसका अपना पिता रामनाथ वो सब के चहरे से धोका खा गए और वो तीन दरिंदे जिन्होंने दो महिलाओं की जिंदगी बरबाद की थी उनके वी दो चहरे थी अपने प तक अपना और अपने परिवार का ख्याल रखें सतर्क रहें सुरक्षित रहें और देखते रहें क्राइम पेट्रूल सतर्क जैहिल